Hello friends, welcome to OnlyIAS Foundation. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के सेशन में हम बात करेंगे politics in India since independence का आपका चैप्टर नंबर फाइव चल रहा है, जिसमें कि हम बात करेंगे challenges to and restoration of the Congress system. जो congress system, जो उसका एक डोमिनेंस, हमने एक चैप्टर देखा था चैप्टर नंबर टू, जिसमें कि हमने दायरा ऑफ वन पार्टी डोमिनेंस की बात की थी कि कैसे 52 से लेके 67 के इलेक्शन तक किस तरीके से एक तरह से कांग्रेस का जो डोमिनेंस है वह अब तक चला आ रहा था, लेकिन अब क्या-क्या challenges आ गए और कैसे आखिर फिर से उन challenges से ओवरकम होके जो कांग्रेस है अब वह फिर से स्थापित कर लिया खुद को, फिर से खुद को स्टैब्लिश कर लिया। और इसमें इंदिरा गांधी जी का जो है वह क्या रोल रहा। आयरन लेडी के नाम से भी इंदिरा गांधी को जाना जाता है। क्यों जाना जाता है, हम ऐसे पांच इंपॉर्टेंट डिसीजंस देखेंगे जो सामान्यतः शायद कोई नेता जल्दी नहीं लेता, कोई लीडर जल्दी नहीं लेगा, बट उन्होंने लिया। तो ये टेलीग्राम आपके लिए चैनल है for class PDF Manju PW UPSC वाला, देख लीजिएगा इसको। अब तक देखो हमने बात करी है कि challenges ऑफ नेशन बिल्डिंग क्या था, era of one party dominance, और इसमें 1952 से लेके हमने लगभग 67 तक की बात कर ली। पॉलिटिक्स ऑफ प्लान डेवलपमेंट की बात हो गई, एक्सटर्नल रिलेशन हो गया। अब हमारा ये जो है आज चैप्टर नंबर फाइव है और इसमें हम 1967 के बाद से लगभग हम जाएंगे 1971 तक। 1967 से 1961, 1971 हम दो चुनाव की बात यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो थ्री इलेक्शंस यहाँ हो गए थे, वन टू थ्री फोर और फाइव की बात हमें यहाँ पर करनी है। फिर देखो इसके बाद क्या है, chapter six crisis of democratic order, ये पूरा जुड़ा हुआ है इंदिरा गांधी जी के काल से, ठीक है। रीजनल एस्पायरेशंस और रिसेंट डेवलपमेंट, तीन चैप्टर्स और हैं। कोशिश करेंगे कि इनके वीडियोस जो है वो आपको अभी कंटिन्यूसली जो है वह दे दिए जाए इस वीक, ताकि आपका ये खत्म हो जाए और आपकी जो दो बुक और रह गई हैं वो हम जल्दी से कंप्लीट कर सके, ठीक है। तो नंबर ऑफ आपके जो क्लासेस है वो इंक्रीज करेंगे। चैप्टर नंबर वन में हमने क्या पढ़ा था, जिन बच्चों को ऐसा लग रहा हो कि क्लासेस जो है वह आपकी थोड़ा सा डिले हो रही हैं या फिर वन वीक में हमें केवल टू क्लासेस मिल रही हैं, आपको रिवीजन नहीं हो रहा है, आप चीज़ों को लिंक नहीं कर पा रहे हैं, एक शॉर्ट रिवीजन मैं आपको बताती हूँ कि आखिर हमने इसमें पढ़ा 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 क्या क्या था, ताकि आप सभी जो है उससे कोरिलेट कर पाए। तो चैप्टर वन में हमने देखा था कि कौन कौन से थ्री challenges थे जिससे हमें ओवरकम होना था, ठीक है। पार्टीशन हुआ था, विभाजन हुआ था, है ना, विभाजन हुआ था, विस्थापन हुआ था, रिहेबिलिटेशन हुआ था, पुनर्वास हुआ था, कैसे ये सब हुआ था, प्रोसेस क्या था, इसका कंसीक्वेंसेस क्या था, ये सारी चीज़ें हमने देखा। देन हमने देखा इंटीग्रेशन ऑफ प्रिंसली स्टेट, इसकी क्या प्रॉब्लम्स रही, गवर्नमेंट की क्या अप्रोच रही, और मणिपुर, हैदराबाद, जूनागढ़, कश्मीर, हमने कुछ जो इस तरह के प्रिंसली स्टेट थे उनको किस तरीके से हमने भारतीय संघ में विलय कराया, इसकी भी हमने बात करी थी। नेक्स्ट हमने देखा था रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ द स्टेट, और इसमें हमने फजल अली आयोग और लिंग्विस्टिक बेस पर जो एक डिमांड उठ रही थी उसकी हमने बात करी, ठीक है। कांग्रेस के प्रभुत्व के दौर की बात करते हैं तो अगर हम एकदम शुरुआत से चले कि जब फर्स्ट जनरल इलेक्शन हुआ, पहला आम चुनाव, फर्स्ट जनरल इलेक्शन, है ना। अब देखो आज की कहानी कहाँ से शुरू होती है, जहाँ से यहाँ की कहानी खत्म हुई थी कि फर्स्ट जनरल इलेक्शन आपके होते हैं 1952 में, ठीक है। 52 के बाद हम देखेंगे कि सेकंड जो है आपके 1957 में हुए, थर्ड जो है आपके 1961 में हुए, फोर्थ जनरल इलेक्शन 1967, यहाँ तक यहाँ पे जो बात है वह छूट जाती है, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड जनरल इलेक्शन जो थे, इक्का दुक्का छोड़ दिए जाए तो बाकी सब जगह कांग्रेस का एक डोमिनेंस जो है वह देश में बना रहा है ना। नंबर ऑफ सीट्स की बात करें या फिर पॉलिटिकल पार्टी के इस डोमिनेंस की बात करें तो वह बना रहा। बाकी हमने और भी पार्टीज़ की बात की कि सोशलिस्ट जो है वह क्या है, जनसंघ जो है वह क्या है, स्वतंत्र पार्टी क्या है, उन सब की भी चर्चा हमने यहाँ पर की। हमने जाना कि इसमें कांग्रेस के डोमिनेंस का आखिर जो एक नेचर था वह नेचर क्या था। ये नेचर था बेसिकली कि इसने अपने अंदर कॉलेप किया हुआ था सभी तरह के डिफरेंट डिफरेंट जो भी विचारधाराएं थे, जो भी विचारधारा थी, जो भी आइडियोलॉजी थी, चाहे वह सोशलिस्ट हो चाहे वह कम्युनिस्ट हो, तो स्टार्टिंग में सब जुड़े हुए थे, कांग्रेस पार्टी के अंदर ही थे। बहुत ज़्यादा तीव्र मतभेद नहीं था और कोई विपक्षी दल भी ऐसा नहीं था, कोई और पार्टी भी ऐसी नहीं थी जिसका पूरे देश में ऑर्गेनाइजेशन हो, एक ऐसा संगठन हो और वह जीत सके, आगे आ सके। कांग्रेस के पास केवल ये शक्ति थी, तो कांग्रेस का डोमिनेंस बना रहा। लेकिन धीरे धीरे जो है हम देखेंगे जैसे ही कांग्रेस की ये क्षमता खत्म होती गई कि वह डिफरेंट डिफरेंट जो व्यूज़ थे, डिफरेंट डिफरेंट जो ओपिनियंस थे, डिफरेंट जो पार्टीज थी, उन सभी को समेट के रख पाए, वैसे वैसे कांग्रेस कमजोर होने लगी, है ना। और हम देखेंगे कि फिर बाद में जो विपक्ष है वह मजबूत होने लगता है। फिर हमने देखा कि हमने नियोजित विकास के लिए अब हमने इंटीग्रेशन की प्रॉब्लम सॉल्व कर ली, हमने पॉलिटिकल जो बेसिकली हमें जो एक सिस्टम बनाना था हमने वह बना लिया, पार्टी मल्टी पार्टी सिस्टम बनाया, डेमोक्रेटिक तरीके से चलाएंगे, कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, सारी चीज़ें हो गई। बट हमें अब डेवलपमेंट का जो एक तीसरी हमारे सामने चैलेंजेस था कि आखिर किस तरीके से हमें एक रैपिड इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है और उसके लिए हम क्या रणनीति अपनाएं। तो हमारे सामने ऑप्शंस थे, मॉडल थे यूएस एंड यूएसएसआर के। यूएस का मॉडल कैपिटलिस्टिक था, यूएसएसआर का मॉडल सोशलिस्ट था और उस मॉडल को हमने अपनाया और वहां से हमने फाइव ईयर प्लान्स लिए, ठीक है। तो हमने देखा कि किस तरह का आखिर जो विकास है वह होना चाहिए। ओडिशा का डिसीजन, ओडिशा का एग्जाम्पल हमने यहाँ पर लिया था कि किसकी ज़रूरतों को जो है विकास कहा जाए, है ना। And then the early initiate the first five year plan, rapid industrialization. And याद रखना कि हमने देखा कि नीति आयोग जो है, ठीक है, नीति आयोग ने रिप्लेस कर दिया था फिर बाद में प्लानिंग कमीशन को। कब रिप्लेस किया और इस इससे रिलेटेड जो करंट चीज़ें हैं वो सब हमने देख ली, ठीक है। की कंट्रोवर्सीज में हमने बात की कि दो तरह के मुख्य जो विवाद है वह उठे कि क्या हमारे पास अगर लिमिटेड रिसोर्सेज हैं तो हम एग्रीकल्चर में उस रिसोर्सेज को लगाएंगे, और अगर एग्रीकल्चर में नहीं लगा रहे, इंडस्ट्रियलाइजेशन में लगा रहे हैं, तब जाके तब क्या हो रहा है, तब आप एग्रीकल्चर की कॉस्ट पर या फिर आप गांव की कॉस्ट पर शहरों को बढ़ावा दे रहे हैं। दूसरा था निजी बनाम सार्वजनिक, है ना, प्राइवेट और पब्लिक।
वेलफेयर का जो काम है वह प्राइवेट कंपनीज नहीं करेंगी, प्राइवेट नहीं करेंगे, क्योंकि वो प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, वह प्रॉफिट पर चलते हैं। तो यहाँ पर इन द लास्ट गवर्नमेंट की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वह मिनिमम जो एक तरह से हम कह सकते हैं कि जो बुनियादी सेवाएं हैं, सुविधाएं हैं, वह लोगों को प्रदान करे। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फाइनली किस पर होती है? गवर्नमेंट पर होती है, ना कि प्राइवेट सेक्टर्स पर, है ना। और हमने किस तरह का मॉडल अपनाया था? हमने मिक्स्ड मॉडल अपनाया था, मिक्स्ड मॉडल को अपनाया था। ना ही हमने यूएस का कैपिटलिस्ट मॉडल अपनाया, पूंजीवाद मॉडल अपनाया, और ना ही हमने यूएसएसआर का पूरी तरह से जो एक पब्लिक मॉडल है ये अपनाया, बल्कि हमने क्या किया, एक तीसरी व्यवस्था बनाई जिसमें पब्लिक और प्राइवेट दोनों जो है इसका अस्तित्व, कोएग्जिस्टेंस जो है वह संभव था। मेजर आउटकम्स में हमने बात की कि स्टार्टिंग में जो हमने इनिशिएट लिए, फर्स्ट फाइव ईयर प्लान बनाया। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में हमने देखा कि कैसे हमें एग्रीकल्चर जो है वह डेवलपमेंट करना है, क्योंकि सबसे पहला हमारे पास जो चैलेंजेस था वह क्या था कि किस तरीके से हम जो है वह ग्रेन में, अनाज में जो है वह सेल्फ सफिशियंट हो जाएं, है ना। जिस वक्त देश आज़ाद हुआ था उस वक्त हम दूसरे देशों से जो है वह अनाज मंगाते थे, तो कैसे हम उसमें सेल्फ सफिशिएंट हो जाएं। तो सबसे पहले हमने कृषि, एग्रीकल्चर को, एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रायोरिटी दी। देन सेकंड में हमने जो उद्योग थे उसको सेक्टर प्रायोरिटी दी। देन फिर हमने देखा चैप्टर नंबर फोर में कि अब इतनी प्रॉब्लम्स चल रही थी और एक्सटर्नल रिलेशंस भी हमें बिल्ड करने थे, साथ साथ में इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट जो है वह बड़ा ही टफ सिचुएशन था, बहुत ही चैलेंजिंग था। वर्ल्ड वॉर हो चुका था, वर्ल्ड वॉर के बाद रिकंस्ट्रक्शन का दौर चल रहा था। दुनिया जो है वह दो खेमों में डिवाइडेड थी, टू कैंप्स थे, यूएस एंड यूएसएसआर। इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट जो थे वह बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग थे और इसमें हमने देखा कि किस तरीके से जो पूरी दुनिया है वह दो खेमों में, टू कैंप्स में डिवाइडेड थी, यूएस एंड यूएसएसआर। और इंडिया ने क्या किया कि किसी भी कैंप की तरफ ना जाके उसने पॉलिसी अपनाई, the policy of non alignment, गुट निरपेक्षता की नीति, कि हम किसी भी कैंप के साथ नहीं जाएंगे, किसी गुट में शामिल नहीं होंगे और ये हमारी इंडिपेंडेंस जो है, जो हमारी सोवरेनिटी है वह बनी रहे, इसके लिए हमने इस पॉलिसी को अपनाया। ठीक है, peace and conflict with China, China की हमने बात की कि किस तरीके से चाइना जो है वह बॉर्डर डिस्प्यूट को लेकर और भी कई तरह के ऐसे डिस्प्यूट्स थे कि चाइना के साथ जो एक प्रॉब्लम है वह बढ़ गई। इनिशियली अगर हम स्टार्टिंग में देखें तो चाइना और इंडिया के जो के जो रिलेशंस थे वह बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली थे, पाकिस्तान के जस्ट अपोजिट, है ना। तो स्टार्टिंग में तो हिंदी चीनी भाई भाई का कॉन्सेप्ट था, लेकिन 1962 में जब जो चाइना है वह अग्रेशन दिखाएगा, इन्वेजन होगा, और इसमें चाइना ने अरुणाचल प्रदेश, नेफा और लद्दाख, अक्साई चीन जो है वहां पे आक्रमण करेगा और उसके बाद से जो चीजें हैं वह बिगड़ जाएंगी। हिंदी चीनी बाय बाय हो गया था, है ना। कैसे हम इस चीज से निपटे ये हमने देखा 1962 का वॉर। देन उसके बाद हमने war and peace with Pakistan की बात की कि पाकिस्तान के साथ युद्ध और शांति 1965 की बात होती है और 1971 की बात होती है। आज भी 1971 की बात होगी क्योंकि इस दौरान जो है वह पीएम कौन थी, इंदिरा गांधी थी, है ना। इंदिरा जी जो है वह पीएम थी। और ये 1971 वही है कि जो ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश था उसे अब ईस्ट पाकिस्तान जिसे कहा जाता था, अब बांग्लादेश का जन्म हो गया उसकी जगह, है ना। इसमें बड़ी भूमिका थी इंदिरा गांधी की। और फिर लास्ट हमने देखा कि किसी भी देश के डेवलपमेंट के लिए न्यूक्लियर पॉलिसी, होमी जो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा थे, उन्होंने बेसिकली स्टार्टिंग में जो है उनकी गाइडेंस में चीज़ें जो है वह शुरू हुई और हमारी न्यूक्लियर पॉलिसी जो है वह शांतिपूर्ण चीज़ों के लिए थी, है ना, पीसफुल पर्पस के लिए हम इसको यूज़ करते, न्यूक्लियर वेपन नहीं बनाते। जवाहरलाल नेहरू का साइंटिफिक टेम्परामेंट था, लेकिन उन्होंने भी वेपन्स को न्यूक्लियर वेपन बनाने के वह अगेंस्ट थे। इस तरह की बातें हमने सारी जानी, है ना। पोखरण की बात की जो फर्स्ट था 1974। और अब इसके बाद हम देखते हैं कांग्रेस का restoration and Congress system 5, chapter number 5, challenges to and restoration of the Congress system. ठीक है, अब देखो इसमें क्या क्या पढ़ना है हमें। इसमें सबसे फर्स्ट हम जानेंगे 1964 से हम अपनी बात को शुरू करेंगे, मई 1964। अब इसमें जानते हो क्या हुआ था, 1964 में नेहरू जी की डेथ हो गई थी एक लंबी बीमारी के बाद। और जब उनकी डेथ हुई तब पूरा विश्व जो है अब वह ये देख रहा था, एक प्रश्न तो हमारे सामने था आफ्टर नेहरू हु, बट एक ये भी प्रॉब्लम थी कि आफ्टर नेहरू व्हाट. केवल हु की प्रॉब्लम नहीं थी कि भाई कौन आएगा, ये भी प्रॉब्लम थी कि आफ्टर नेहरू क्या लोकतंत्र जो है, क्या जो डेमोक्रेसी है वह सरवाइव कर पाएगी। तो आफ्टर नेहरू व्हाट, तो यहां पर चैलेंजेस ऑफ जो पॉलिटिकल सक्सेशन था, राजनीतिक उत्तराधिकार की चुनौती, उसको हमने बड़े ही अच्छे तरीके से हल कर लिया। After Nehru Shastri and after Shastri Indira ji जो है वह पीएम बनी। ठीक है, फिर हम देखेंगे फोर्थ जनरल इलेक्शन जो कि 1967 में हुए, इसका क्या कॉन्टेक्स्ट था, फोर्थ जनरल इलेक्शन का क्या प्रॉब्लम्स थी, कौन-कौन सी पार्टीज लड़ रही थी। आगे हम बात करेंगे आखिर ऐसी क्या कंडीशन बनी कि स्प्लिट इन द जो कांग्रेस है वह हो गया, कि जो कांग्रेस पार्टी थी इसका विभाजन हो गया, कांग्रेस पार्टी का जो विभाजन है वह हो गया ओल्ड कांग्रेस न्यू कांग्रेस में।
एंड लास्ट हम देखेंगे कि 1971 फिफ्थ जनरल इलेक्शन की भी बात कर लेंगे। ये फोर्थ था 67 और 71 में हम देखेंगे कि फिफ्थ जनरल इलेक्शन। आपको पता है कि ये जनरल इलेक्शन ऐसे हुए थे कि दिसंबर के आसपास जो है इंदिरा गांधी ने ये बोल दिया था कि लोकसभा को जो है वह डिसॉल्व कर दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए, उसको भंग कर दिया जाए और उसके बाद फिर से नए सिरे से चुनाव कराया जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है वह चलने लगी थी कि बाकी हम कोलिशन करके गवर्नमेंट चला रहे हैं, कभी कोई भाग रहा है, कभी कोई भाग रहा है। तो उन्होंने एक बहुत ही एक मजबूत और बहुत ही टफ डिसीजन लिया कि चुनाव की घोषणा कर दी। तो 1971 के चुनाव की इलेक्शंस की बात करेंगे और कैसे इस इलेक्शन में कांग्रेस जो है, जो उसकी खोई हुई जो ज़मीन थी है ना, वो ग्राउंड उसको फिर से मिल गया। फिर से हम देखेंगे कि 350 से ज़्यादा जो सीट्स है उसे लोकसभा में मिली और फिर से बट हाँ, कांग्रेस का नेचर बदल चुका था। कांग्रेस स्ट्रांग तो हो गई बट कांग्रेस का जो नेचर है वह बदल चुका था। सो ये यहाँ पर ये कहानी है 1971 तक की। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं। First, challenges of political succession. तो फर्स्ट क्या है? Challenges of political succession. आखिर क्या ऐसे challenges थे? देखो, प्रॉब्लम शुरू कहाँ से हो जाती है कि जब नेहरू जी की मई 1964 में मई 1964 में डेथ हो जाती है और इस डेथ के बाद जो प्रश्न उभर कर सामने आता है इस देश के सामने, after Nehru who and what, after Nehru who and what. देखो बच्चों, हु का प्रश्न उतना बड़ा नहीं था जितना कि व्हाट का प्रश्न बड़ा था, ठीक है, कि आखिर क्या, देखो व्हाट का मतलब क्या था कि क्यों आखिर लोगों के दिमाग में ये प्रश्न आने लगा कि क्या होगा नेहरू के बाद, क्या इंडिया में जो ये डेमोक्रेटिक है एक्सपेरिमेंट, क्या वह सरवाइव कर पाएगा। सो इसका जो प्रश्न था, India's democratic experiment will survive, experiment will survive, ये एक बड़ा प्रश्न था, ठीक है। और यहाँ पे ये भी प्रश्न था कि अगर मान लीजिए ये डेमोक्रेटिक जो सक्सेशन, सक्सेशन है ये नहीं हो पाया और अगर फेलियर हो गया देन क्या होगा। अगर मान लो डेमोक्रेटिक सक्सेशन नहीं हो पाए, लोकतांत्रिक तरीके से एक नेता की जगह दूसरा नेता नहीं आता है, तब ऐसे में क्या होगा, ऐसा ना हो कि आर्मी रोल हो जाए, है ना, कि जो आर्मी है वह आ जाए। तो क्या यहाँ पर, और काफी सारे लोगों को ये लगता था कि अब इंडिया में दोबारा से डेमोक्रेसी जो है, जो डेमोक्रेटिक तरीका है वह नहीं अपनाया जाएगा, ये प्रॉब्लम नहीं होगी। और देखो बेसिकली 1960 का जो दशक था, ये दशक बड़ा ही, 1960 का जो डिकेड था ना, इसको डेंजरस डिकेड के नाम से जाना गया।
1960 का जो ये दशक था, डिकेड था, इसको डेंजरस कहा गया। ठीक है, अब देखो इसको डेंजर आखिर क्यों कहा गया, इसके पीछे भी कारण है। डेंजरस डिकेड, खतरनाक दशक इसको कहा गया। काफी सारी ऐसी प्रॉब्लम्स थी जो कि अनसॉल्व थी, है ना, जिन्हें कि रिजॉल्व नहीं किया गया था, वो सभी प्रॉब्लम्स भी थी और ऐसे में पॉलिटिकल सक्सेशन की भी हमारे सामने प्रॉब्लम आ गई। तो अनरिजॉल्व प्रॉब्लम में था like poverty, poverty, inequality, poverty, inequality, communal violence, regional division, disintegration of the country, इससे भी बचाना था हमें, डिसइंटीग्रेशन ऑफ द कंट्री। तो बेसिकली ये ऐसी प्रॉब्लम थी बच्चों कि ये प्रॉब्लम्स अनरिसॉल्व थी, है ना, और इन प्रॉब्लम्स के चलते देश फंसा हुआ था कि आखिर पहले हम किस प्रॉब्लम को सॉल्व करें, अनरिजॉल्व प्रॉब्लम। और इस समस्या, इन प्रॉब्लम्स ने इस प्रश्न को और भी ज़्यादा आ, हम कह सकते हैं कि डरा दिया कि अगर नेहरू के बाद एक डेमोक्रेटिकली तरीके से सक्सेशन अगर नहीं हो पाया है तब क्या होगा। पॉलिटिकल सक्सेशन का जो प्रश्न है अगर इसको डेमोक्रेटिक तरीके से नहीं सुलझाया गया तब क्या होगा। तो ये चार पांच पॉइंट समझ लो। अब आगे देखो बच्चों, लोगों को लगा था कि भाई ऐसे प्रॉब्लम्स जो है वह हो सकती हैं, बट हम देखेंगे कि ये जो प्रॉब्लम है वह हमने आसानी से इसको सुलझा लिया, और जब हमने इसको आसानी से सुलझा लिया, पॉलिटिकल सक्सेशन जो है वह डेमोक्रेटिक तरीके से हो गया, तो जो क्रिटिक क्रिटिक्स थे उन सभी को हमने रॉन्ग प्रूव कर दिया। अब देखो यहाँ पर क्या होता है कि एक लीडर का नाम आ, आता है <clears throat> सर्वसम्मति से, अनएनमसली एक लीडर का नाम सामने आता है, श्री लाल बहादुर शास्त्री। श्री लाल बहादुर शास्त्री मतलब पहले के जो लीडर्स थे उनके अंदर इतनी ज़्यादा मोरालिटी हुआ करती थी कि जब ये रेल मिनिस्टर थे तब एक मेजर रेल एक्सीडेंट के बाद इन्होंने अपना जो रेजिग्नेशन है वह दे दिया था, अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। ठीक है, आजकल के तो आप देखेंगे कितने नेता जो है वह कितने बेशर्म हो चुके हैं। तो यहाँ पर देखो कि उस वक्त जो है वह राजनीति में एक मोरालिटी हुआ करती थी, स्वतंत्रता संग्राम के आदर्शों का और उन सब चीज़ों का बड़ा प्रभाव था उस वक्त के पॉलिटिकल और पॉलिटिकल लीडर्स पर। तो यहाँ पर देखो कि आफ्टर नेहरू के बाद जब पॉलिटिकल सक्सेशन की बात आई तब नाम किसका आ गया, लाल बहादुर शास्त्री का नाम आ गया। और कांग्रेस पार्टी के जानते हो उस वक्त प्रेसिडेंट कौन थे, के कामराज। के कामराज जो है वह कांग्रेस पार्टी के उस वक्त लीडर हुआ करते थे। ठीक है, के कामराज अच्छा ये बताइए, आप सभी ने मिड डे मील प्रोग्राम सुना है? तो ये जो मिड डे मील प्रोग्राम है बच्चों, ये यहाँ से इन, इनकी ही शुरुआत थी। मिड डे मील इन्हीं का प्रोग्राम था, ठीक है। के कामराज, तो यहाँ पर इन्होंने किसे इलेक्ट किया, मतलब सभी के द्वारा Lal Bahadur Shastri as a next PM of India इन्हें सिलेक्ट कर लिया। He was an experience leader and famous for simplicity. ये अपनी जो सादगी है उसके लिए बड़े फेमस थे। तो 1964 से लेके 66 तक रहे। 66 में ऐसा क्या हो गया था, याद है आप सभी को, ताशकंद समझौता हुआ था। ताशकंद जब 65 में पाकिस्तान के साथ हमारा युद्ध हुआ तब हमने देखा कि किस तरह से शांति को स्थापित करने के लिए यूएन का उसमें इंटीग्रेट एक, एक जो हस्तक्षेप है, इंटरफेयर है, वह हुआ और जहां जहां पर सेनाएं थी उनको वहां पर रुकने के लिए कहा गया था। और 66 में जो है वह ताशकंद समझौता हुआ था और ये ताशकंद समझौता करने के लिए लाल बहादुर शास्त्री जी गए हुए थे। बहुत सारी रिपोर्ट्स ऐसी कहती है कि लाल बहादुर शास्त्री कहते हैं कि जब वो ताशकंद गए, ठीक है, आधुनिक हम देखेंगे उज्बेकिस्तान की राजधानी, तो ताशकंद में क्या हुआ था कि इन्हें हार्ट अटैक आ गया और इनकी वहां पे डेथ हो गई थी। लेकिन कहा जाता था कि वह डेथ नेचुरल नहीं थी। कई ऐसी रिपोर्ट, और वैसे NCERT में आपको इन केवल काम की बातें मिलती हैं, काम की बातें इन सेंस की जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और बाकी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। इस तरह की स्टडी या फिर सारी चीज़ें आप बाकी देखते हैं कि कई लोग ये कहते हैं कि इनकी बॉडी का जो है पोस्टमार्टम नहीं हुआ था, जबकि इनकी जो बॉडी है वह नीली पड़ गई थी। तो कैसे आप ये कह सकते हैं कि इनको, तो बेसिकली ये आशंका थी कि जहर देके इनको मारा गया है। तो यहाँ पर क्या था कि 66 में जब ताशकंद समझौता हुआ था, ताशकंद समझौते के लिए गए थे, वहां पर इनकी डेथ हो गई थी। और इस पीरियड में हम देखेंगे कि देखो इनके पीरियड में जो हमारा देश है, कंट्री जो है, वह टू मेजर प्रॉब्लम फेस कर रहा था। एक तो देखो 62 में इन्वेजन ये जो चाइना ने किया हुआ था, है ना, तो यहाँ पर क्या था कि बेसिकली चाइना चाइना के साथ 62 हम उससे जूझ रहे थे कि 65 आ गया, पाकिस्तान से वॉर हो गया, ठीक है। और यहाँ पर देखो अब वॉर में था पाकिस्तान, और बेसिकली एक इतना इकोनॉमिक क्राइसिस हुआ, इकोनॉमिक क्राइसिस के और इसके अलावा भी सोने पे सुहागा हो गया क्या कि मानसून फेलियर। मानसून पर अगर भारत की इकोनॉमी टिकी हुई है, जब मानसून आएगा तब जाके हमारे यहाँ एग्रीकल्चर ग्रो करेगा, जब एग्रीकल्चर ग्रो करेगा तब बाकी चीज़ों में पैसा आएगा। तो यहाँ पर देखो due to the failure of monsoon as a severe drought and shortage of the food, तो दो प्रॉब्लम थी और इन्होंने एक स्लोगन से दोनों प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया है। हिज फेमस स्लोगन जय जवान जय किसान, जय जवान जय किसान, जय जवान है ना, मतलब इन्होंने क्या किया कि जो सेना है उसको प्रोत्साहित किया युद्ध के लिए, जीतने के लिए, और जय किसान मतलब किसानों के लिए कि वह फूड प्रोडक्शन और बाकी सब चीजों के लिए, एग्रीकल्चर के लिए आगे आए। तो यहाँ पर express the determination of the country to face this challenge and he expired tenth Jan 1966 in Tashkent.
ठीक है, आओ लाल बहादुर शास्त्री के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताती हूँ। 1904 से लेकर 1966 ये उनका पूरा टाइम था। पीएम ऑफ द इंडिया रहे, पार्टिसिपेट किया इन्होंने फ्रीडम मूवमेंट में सिंस 1930, मिनिस्टर रहे यूपी कैबिनेट में, जनरल सेक्रेटरी ऑफ कांग्रेस रहे, मिनिस्ट्री ऑफ यूनियन कैबिनेट रहे 51 से लेकर 56 तक। And when he resign taking responsibility for the railway accident and later from 1957 to 1964। ठीक है, and coin the famous slogan जय जवान जय किसान। क्लियर? चलिए अब फिर से एक मेजर प्रॉब्लम आई 1964। देखो देश के सामने परेशानी क्या थी, न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री, और कहा जा रहा था कि जो डेमोक्रेसी है, जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है, एज अ एक्सपेरिमेंट चल रहा है इंडिया में। तो मई 1964 एंड जैन 1966, ठीक है, फर्स्ट पीएम और ये हम देखेंगे सेकंड पीएम। ठीक है, पहले बात की हमने नेहरू जी की और सेकंड बात हमने की शास्त्री। तो यहाँ पर एक पॉलिटिकल सक्सेशन तो डेमोक्रेटिक तरीके से हो गया और हमने क्रिटिक्स को रॉन्ग भी प्रूव कर दिया, बट क्या है कि ऐसे देश में जहाँ ऑलरेडी इतनी परेशानियाँ चल रही हैं तो अक्सर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है वह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और अब ऐसे में फिर से एक जो प्रश्न है वह खड़ा हो गया कि जल्दी जल्दी जो है वह टू दो जो हमारे पीएम है, प्रधानमंत्री है, उनकी डेथ हो जाना और इसके बाद अब कौन आएगा। तो इसके पहले तो क्या हुआ था कि शास्त्री जी को बेसिकली एक निर्विवाद नेता के रूप में चुन लिया गया था, ठीक है, नॉन कंट्रोवर्शियल लीडर लीडर थे, किसी तरह का कोई कंपटीशन नहीं था, ठीक है, एक अनएडमिसली चूजन थे, ये सर्वसम्मति से जो है वह इनको स्वीकार कर लिया था। लेकिन अब प्रॉब्लम थी, अब एक इंटेंस कंपटीशन था। अब क्या था, आफ्टर शास्त्री हु, अब पीएम कौन बनेगा, एक intense competition in between Indira Indira Gandhi versus Morarji Desai, Indira Gandhi versus Morarji Desai, ठीक है। इन दोनों के बीच में हम देखेंगे कि एक मेजर, एक जो इंटेंस कंपटीशन है वह था। तो पॉलिटिकल सक्सेशन का अब ये जो क्वेश्चन है ना वह बड़ा टफ हो चुका था। आया समझ में? हमने देखा कि जब नेहरू जी के समय में किस तरह के हम चैलेंजेस से दौर के दौर से गुजर रहे थे, काफ़ी सारे चैलेंजेस थे, उस वक्त हम पॉवर्टी को फेस कर रहे थे, है ना, उस वक्त हम अनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा थी, बहुत ज़्यादा कम्युनलिज्म की जो बात है वह चल रही थी। तो काफ़ी सारे ऐसे अनरिजॉल्व हमारे पास challenges थे। ये जो प्रॉब्लम्स थी इन्हें सुलझाया नहीं गया था। और ऐसा नहीं है कि ये प्रॉब्लम शास्त्री जी के समय खत्म हो गई थी। शास्त्री जी के समय जो है वह ऑलरेडी टू challenges थे, है ना। एक तो पाकिस्तान 1965 और दूसरा क्या था, मॉनसून फेलियर के बाद फूड प्रोडक्शन, फूड प्रोडक्शन, ये चैलेंज था ना, यही चैलेंज था ना, है ना। अब देखो कि यहाँ पर ये जो इंटेंस कंपटीशन है थर्ड टाइम ये होता है और इसमें जो इंदिरा जी हैं ये विजयी होती हैं, है ना। सो अब शास्त्री टू इंदिरा, थर्ड कौन हो गया? आफ्टर शास्त्री हूँ, after Shastri Indira Gandhi, after Shastri Indira Gandhi, ये हमारी थर्ड पीएम बनी। इंदिरा जी के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। सो बेसिकली 1917 से लेके 1984, चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगे सुने हैं, वो इन्हीं से संबंधित है कि जब इनकी हत्या एक सिख इनके बॉडीगार्ड के द्वारा कर दी गई थी, तो यहाँ पर दिल्ली में जो दंगे हैं वह शुरू हो गए। हम देखें 2005 के बाद जो है वह मनमोहन सिंह जी ने माफ़ी इसके लिए मांगी थी। तो यहाँ पर क्या बच्चों 17 से लेके 84 जो है इनका जन्म जीवन काल था। और यहाँ पर देखो 66 से ये पीएम रही, 66 से लेके 77 तक, ठीक है, 66 से लेके 77 तक, और उसके बाद 1980 से लेके 1984 तक। आप सोचेंगे कि बीच के समय में क्या कर रही थी, 77 से लेके, है ना, 77 के बाद से फिर 80 84 में आती हैं, तो बीच में चूंकि क्या हो गया था कि उन्होंने 75 में, 1975 में जो इमरजेंसी है उसको देश में इम्पोज किया गया था, और वो इमरजेंसी जो है वह बड़ी ही विवादास्पद इमरजेंसी थी। वो इमरजेंसी बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल थी। ये कहा जाता था कि उन्होंने एक तरह से जो डिक्टेटरशिप है, डेमोक्रेटिक की जगह डिक्टेटरशिप, उन्होंने किचन कैबिनेट की तरह काम किया। किचन कैबिनेट उन्होंने बनाया, किचन कैबिनेट इन सेंस की केवल चार पांच जो मंत्री है उनके द्वारा, किचन जैसे छोटी होती है ना बट बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर क्या है कि इन्होंने किचन कैबिनेट के रूप में जो एक कॉन्सेप्ट है वह बढ़ चुका था इंदिरा जी के समय। इनको आयरन लेडी कहा जाता है क्योंकि कुछ डिसीजन इन्होंने बेसिकली फाइव डिसीजंस ऐसे ऐसे थे जो इन्होंने बड़े ही टफ डिसीजन लिए जो शायद कोई और पीएम जो है वह नहीं ले पाता, और इसलिए इन्हें आयरन लेडी कहा जाता है। जैसे कि प्रीवी पर्स को समाप्त करना, जो स्पेशल प्रिविलेज प्रिंसली स्टेट के प्रिंसेस को दिए गए थे उसको समाप्त करना, प्रीवी पर्स को अबॉलिशन करना, operation blue star, operation blue star जो खालिस्तानी और उग्रवाद को खत्म करने के लिए उन्होंने क्या किया था, ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया था।
और ऑपरेशन ब्लू स्टार के कारण ही जो सिख भावनाएं हैं, सेंटिमेंट्स जो है वह आहत हो गए थे और उसके बाद 84 में हम देखेंगे कि इनकी हत्या कर दी गई थी इनके ही बॉडीगार्ड के द्वारा गोली मारकर। फिर हम देखेंगे कि 1971 का जो इंडिया और पाकिस्तान का वॉर था बेसिकली, और जिससे बांग्लादेश जो है वह एक स्वतंत्र कंट्री के रूप में सामने आता है, तो उसमें इंदिरा जी की बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका थी, इनकी लोकप्रियता बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। बैंक का नेशनलाइजेशन करना, जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट काम था इनके द्वारा। और हम देखेंगे कि जो फर्स्ट पोखरण एक्सप्लोजन हुआ था, जो पहला पोखरण जो परीक्षण हुआ था 1974, तो यहाँ पर इन सब में इनकी भूमिका थी, ठीक है। डॉटर ऑफ जवाहरलाल नेहरू थी, participate in the freedom struggle as a young Congress worker, Congress president in 1958, ministry in Shastri cabinet from 64 to 68, led the Congress party to victory in 1967, 1971 and 1980 general election. Credit with the slogan of गरीबी हटाओ। हम आगे देखेंगे कि जब विपक्ष जो है वह इस बात के साथ जीत रहा था, लड़ रहा था, इस बात के स्लोगन को लेकर कि इंदिरा हटाओ, रिमूव इंदिरा, तब इन्होंने, इंदिरा गांधी ने क्या कहा, गरीबी हटाओ का नारा दिया। हम देखेंगे कि जब कांग्रेस में स्प्लिट होगा, कांग्रेस में विभाजन होगा, तो बड़ी ही खूबसूरती से इंदिरा गांधी ने कहा कि ये पार्टी का विभाजन ऐसे नहीं हुआ है, इस ये पार्टी नहीं बल्कि ये विचारधाराओं का भी स्प्लिट है, ये आइडियोलॉजी का स्प्लिट है कि जो पुरानी कांग्रेस थी वो बेसिकली क्या कर रही थी, प्रो रिच थी, और हम जो है वो प्रो पुअर के लिए जो काम है वह कर रहे हैं। तो इस तरीके से बड़ी खूबसूरती से इन्होंने क्या किया कि जो पार्टी पॉलिटिक्स थी उसको आइडियोलॉजिकल जो रंग है वह दे दिया है ना। सोशलिस्ट तरीके से इन्होंने काम किया, इन सभी की हम बात करेंगे। 1971 war for policy of initiate like abolition of privy purse, nationalization of bank, nuclear test, environment protection and assassinated on 31st October 1984। तो ये इनका थोड़ा सा मैंने आपको पूरा जो इंट्रोडक्शन है वह दिया। अब शुरू करते हैं from Shastri to Indira Gandhi. With the death of Lal Bahadur Shastri, Congress had to face the challenge of political succession once again. फिर से एक उत्तराधिकार की जो चुनौती है वह सामने खड़ी हो गई। And this time there was an intense competition between the Morarji Desai and Indira Gandhi, है ना? And Morarji Desai was a popular leader with great political tradition. Indira Gandhi, the daughter of Nehru, had been the president of Congress party. And the senior Congress leaders supported Indira Gandhi because they believed that she may dependent on senior leader due to her administrative and political inexperience. बड़ा ही गलत सोचे। अब देखो, हम देखेंगे कि बेसिकली एक सीक्रेट बैलेट के द्वारा सीक्रेट मतदान हुआ और उसके द्वारा जो इंदिरा गांधी है इनको जिता दिया गया। और उनको जिताने के पीछे जो सीनियर लीडर थे उस वक्त कांग्रेस के, वो जानते हो क्या सोच रहे थे, इसको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, है ना, इन्हें कोई एक्सपीरियंस नहीं है, प्रशासनिक और जो राजनीतिक तरीके से इन्हें अनुभव नहीं है, इसलिए ये हम पे डिपेंडेंट रहेंगी। हो गया उल्टा।
हो गया उल्टा कि अब जल्दी ही चुनाव होने वाले थे, जल्दी ही चुनाव होने वाले थे और इन्होंने क्या किया, खुद की एक ज़मीन तैयार की, बड़े आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। तो यहाँ से जो है वह हम देखेंगे कि कांग्रेस के वो नेता, वो बड़े नेता जिन्हें हम बाद में सिंडिकेट के नाम से जानेंगे, सिंडिकेट बेसिकली कहा जाता था कांग्रेस के उन बड़े नेताओं को, ठीक है, उनके सपोर्ट से ही, उनके ही सपोर्ट से और सीक्रेट बैलेट के द्वारा जो इंदिरा जी हैं वह चुनी गई थी, ठीक है, और जो मोरारजी देसाई हैं वह हार गए थे। और उन्हों उनका ऐसा नहीं कि उनकी मंशा कोई बहुत अच्छी थी कि जवाहरलाल नेहरू जी की बेटी है या फिर चलो हम फर्स्ट जो लेडी पीएम है वह बनाते हैं, ऐसा कुछ नहीं था। उनका क्या सोचना था, उनका सोचना कुछ और था कि ये इनएक्सपीरियंस्ड हैं इसलिए ये हम पे डिपेंडेंट रहेंगे, बेसिकली हम चलाएंगे चीज़ों को, ठीक है, उनका सोचना गलत हो गया। तो बेसिकली देखो कि यहाँ पे दौड़ जो है वह शुरू हो रही है, मोरारजी देसाई दौड़ना शुरू हुए थे और ऑलरेडी एक सीक्रेट बैलेट के द्वारा जो इंदिरा जी है इनको जिता दिया। और जो जिन्हें ये जिताया ना, ये जानते हो कौन थे, ये बड़े लीडर्स थे, ठीक है, ये कांग्रेस के बड़े लीडर्स थे। और याद रखना इन लीडर्स को बाद में हम सिंडिकेट के रूप में जानेंगे। तो the election was conducted through a secret ballot among Congress MPs, and in the election Indira Gandhi defeat Morarji Desai by the securing two-third majority of the Congress MPs, and thus Indira Gandhi become the first woman PM of India. First woman PM of India. First woman PM of India, 1967, ठीक है, चलिए 66 होगा बेसिकली, नॉट 67, 66। अब आगे हम चलते हैं। देखो ये सारी चीजें हो गई, एक पॉइंट आपका खत्म हो गया, ये पॉइंट आपका खत्म हो गया, challenges of political succession after Nehru Shastri, after Shastri Indira, है ना। अब चलते हैं फोर्थ जनरल इलेक्शन की तरफ, 1967 की तरफ। 66 में चुनाव हुए, 66 में इंदिरा जी पीएम बनी थी, अब 67 आ गया, एक साल ही हुआ था और उनका, उन्होंने जो है वह बेसिकली दिखाना स्टार्ट कर दिया गया था कि वह कितने इनएक्सपीरियंस है या फिर कितनी एक्सपीरियंस्ड है, ठीक है, ये दिखाना उन्होंने क्या किया, शुरू कर दिया। अब देखो 1967 को जो है बेसिकली हम देखेंगे कि एक इंडिया के, इंडिया के पॉलिटिकल इलेक्टोरल में एक हिस्ट्री के रूप में बेसिकली एक जाना जाता है। और यहाँ पर कांग्रेस पार्टी जो है, कांग्रेस पार्टी का जो बेसिकली एक डोमिनेंट अब तक हम देखते आए थे, वो डोमिनेंट बेसिकली अब हम देखेंगे कि कैसे कम हो रहा है। और ये पहला ऐसा समय था जब जो पार्टी थी वह नेहरू के बिना इलेक्शन हो रहा था, है ना, नेहरू जी के बिना इलेक्शन हो रहा था, ऐसा पहली बार हो रहा था 1967 के जनरल इलेक्शन में। आगे हम देखेंगे इसमें।
चुनाव का संदर्भ देखते हैं सबसे पहले, कॉन्टेक्स्ट ऑफ द इलेक्शन, ठीक है। Based on the Congress party was shaken for the first time and it is considered as a landmark in the political history of India. अब 1967 में जब चौथा आम चुनाव हो जा रहा, होने जा रहा है, तो सबसे पहले हम क्या समझेंगे कि उस वक्त देश की कंडीशन जो है वह क्या थी। अब देश की कंडीशन में ये थी कि फूड स्कार्सिटी थी, खाद्यान्न की कमी थी, इकोनॉमिक क्राइसिस था। 67 में क्राइसिस क्यों नहीं होगा, हम 62 में, 65 में ऑलरेडी जो वॉर है वह देख चुके हैं, 62 में विद चाइना है ना, 65 में विद पाकिस्तान। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि देखो वॉर के बाद जो है बहुत जल्दी आप देखेंगे कि भाई इकोनॉमिक डेवलपमेंट और सारी चीज़ें पटरी पे जल्दी नहीं आती, एक समय लग जाता है। और ऐसे में क्या था, इकोनॉमिक क्राइसिस, प्राइसेस जो है वह बढ़ रहे थे, पॉपुलर जो प्रोटेस्ट हैं वह होने लगे थे, arm agrarian struggle and, and agitation for equality, Hindu Muslim right, ये ऐसा समय था ना, इस वक्त हिंदू मुस्लिम राइट जो है वह बहुत ज़्यादा हो रहे थे, ठीक है। Unity in the opposition party and the PM dead in quick succession, two PM, two PM died, dead in quick succession and unemployment issue and inexperienced PM, है ना। ये यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट ऑफ इलेक्शन था कि अब देखो इंदिरा जी को जो है वह इसमें विजय पाना था कि इतनी सारी प्रॉब्लम थी और लोगों को ये लगता था कि ये जो है वह इनएक्सपीरियंस पीएम हमारे पास हैं। अब देखो सबसे पहला जो डिसीजन इंदिरा गांधी ने लिया, सबसे पहला जो डिसीजन हम देखेंगे बच्चों यहाँ पर इंदिरा गांधी ने लिया वह क्या किया, डीवैल्यूएशन का। डीवैल्यूएशन, रुपए का अवमूल्यन कर दिया, रुपए का क्या कर दिया, अवमूल्यन कर दिया, कीमत कम कर दी। पहले जो हम देखेंगे कि एक डॉलर का पांच रुपया हुआ करता था, ठीक है, अब जो है वह क्या था, एक डॉलर का सात रुपया। तो यहाँ पर क्या किया, इसको कम कर दिया, है ना। तो यूएस डॉलर का पहले वन फाइव रुपी हुआ करता था, फिर सेवन रुपी हो गया। और इसके बाद हमने देखा कि आर्थिक स्थिति जो है वो इतनी ज़्यादा बिगड़ रही थी। अब आर्थिक स्थिति खराब होगी, चीज़ें खराब होगी, तब क्या होगा, तब सबसे पहले फूड क्राइसिस और फूड की जो प्राइसेस हैं वह बढ़ जाती हैं। और जब फूड की प्राइसेस और सारी चीज़ें बढ़ी तब यहाँ से प्रॉब्लम्स होना और भी ज़्यादा शुरू हो गया, ठीक है। तो पहला तो ये था। तो बेसिकली ये जो इकोनॉमिक सिचुएशंस थी, ये जो इकोनॉमिक प्रेशर था, इसने ट्रिगर किया था, triggered of price, so people start protesting against the increase of price of essential commodities, है ना। अगर आज भी आप देखेंगे कि तेल के दाम बढ़ जाएं, गेहूं के दाम बढ़ जाएं, चावल या प्याज के दाम बढ़ जाएं, अभी देखो टमाटर के दाम कितने बढ़ गए, दो सौ रुपये के जी मिला था दिल्ली में।
ढाई सौ रुपये किलो मिला था, तब ऐसे में मुद्दा संसद पर उठ गया था। तो अगर एसेंशियल कमोडिटीज़ के प्राइसेस बढ़ते हैं तब डेफिनेटली जो लोग हैं वह प्रोटेस्ट करेंगे। तो चूंकि हम देखेंगे कि इकोनॉमिक सिचुएशंस ने ट्रिगर किया था, triggered of the price of essential commodities, और लोग जो है यहाँ से क्या करने लगे थे, प्रोटेस्ट करने लगे थे। लेकिन याद रखना कि government saw the protest as a law and order problem, not as the expression of people's problem. तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने ये कहा कि ये जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं ना, ये लोगों की अभिव्यक्ति नहीं है, लोगों की बदहाली की अभिव्यक्ति नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये हमारी लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम है कि हम कानून जो है वह ठीक से नहीं चला पा रहे थे। ये वहां पर देखो उनने किस चीज को किस तरीके से देखा। तो हम देखेंगे कि ऐसे में जो है वह और भी ज़्यादा जो बिटरनेस थी गवर्नमेंट के लिए वह लोगों के अंदर भर गई थी, ठीक है। और यहाँ पर जो बाकी पार्टीज हैं बेसिकली इसका फ़ायदा उठाने लगे, हिंदू मुस्लिम राइट्स जो है वह भी हो रहे थे। आया समझ में? सो द गवर्नमेंट, जरूरी है ना कि गवर्नमेंट की जो अप्रोच है इस वक्त के प्रोटेस्ट पर क्या थी, तो government saw the protest as a law and order problem, law and order problem, इसको देखा है ना, और इस तरह के जो प्रोटेस्ट है उसको रोकने के लिए कानूनी कार्रवाइयाँ की और लोगों के आंदोलन और इसमें भड़क उठे थे। और ऐसे में हम देखेंगे कि जो कृषक आंदोलन हो रहे थे और बाकी सब, उन सभी में क्या किया कि अब जो अपोजिशन वाले हैं वह सब उसमें मिलने लगे और बेसिकली गवर्नमेंट के खिलाफ जो है वह सारी चीज़ें करने लगे, ठीक है। चलिए आगे हम देखेंगे, देखो कांग्रेस के खिलाफ एक हवा बनी हुई थी बिकॉज ऑफ प्रॉब्लम्स इतनी ज़्यादा थी। अब ऐसे में कोई ना कोई फ़ायदा तो उठाएगा ना। अब यहाँ पे नारा आ गया नॉन कांग्रेस, नॉन कांग्रेशन का, ठीक है, नॉन कांग्रेशन का। देखो बेसिकली ये जो टर्म है, पहले मैं राम मनोहर लोहिया जी के बारे में आपको बता देती हूँ। <coughs> सॉरी, 1910 से लेके 1967 है ना, 1910 से लेके 1967 सोशलिस्ट लीडर थे and thinker, freedom fighter among of founder of the Congress Socialist Party after the split in the parent party. The leader of the Socialist Party and later of Samyukt Socialist Party, member of Lok Sabha 1963 to 67, founder editor of Mankind and Jain, known as a original contribution of a non-European socialist theory. As a political leader, best known for the sharp attack on Nehru's strategy of non-Congressism, advocacy of the reservation for backward castes and opposition to English. तो यहाँ पर क्या था, ये भी आपको याद रखना है कि इन्होंने शार्प अटैक किया नेहरू की स्ट्रैटेजी पर, एडवोकेसी की, रिजर्वेशन की for backward caste and opposition to English, है ना। तो यहाँ पर बेसिकली इनकी थिंकिंग क्या थी, सोशलिस्ट लीडर थे एंड थिंकर थे। क्लियर है इतना? तो अब देखो कि जब ऑलरेडी इतनी प्रॉब्लम्स चल रही थी तब इनके द्वारा जो है ये प्रूव कर दिया गया, तब इनके द्वारा ये कहा गया लोगों को कि ये जो अभी कांग्रेस है, है ना, ये जो अभी सरकार है बेसिकली वह कैसे काम कर रही है, वह एंटी पुअरिस्ट है ना, मतलब जो भी गरीब लोग हैं या फिर जो कि वंचित लोग हैं, जो डिसएडवांटेज है, सोशली डिसएडवांटेज है, उनके खिलाफ काम कर रही है। तो यहाँ पर इस सरकार जो है वह पूंजीपति कैपिटलिस्ट गवर्नमेंट है और गरीबों के लिए काम नहीं कर रही है, एंटी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है। और यहाँ पर क्या हुआ, अच्छा एक और बात सुनो, क्या था कि जैसे आपको किसी को हराना हो, किस स्पेशली पार्टी के, तो आपने क्या किया कि आप एक पार्टी थी कांग्रेस, दूसरी तरफ चार पार्टियां लड़ रही थी, तो उन चार पार्टियों के ग्रुप भी वोट आपस में बढ़ जाते थे। उन चार पार्टियों को हो सकता है तीस चालीस परसेंट मिले हो, कांग्रेस को तीस चालीस परसेंट मिले हो। सभी पार्टियों ने क्या किया कि चलो हम सब एक हो जाते हैं ताकि हमारे जो वोट है वह डिवाइड ना हो और हम कांग्रेस को डिफीट कर पाए, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि उसको टॉपल करने का एक बहुत, कांग्रेस को टॉपल करने का इन्होंने एक अवसर देखा। So the opposition political party realise that the division on the other vote kept the Congress in power, so ideologically different political party form anti Congress front to the defeat the Congress. तो यहाँ पर क्या किया कि ये सब जो है वह एक हो गए कि चलो हम एक साथ लड़ेंगे कांग्रेस के खिलाफ और हम जीत जाएंगे। So the term of non Congressism है ना, was coined by Ram Manohar Lohia. किसने दिया था नॉन कांग्रेसिज्म, है ना, गैर कांग्रेसवाद, कांग्रेस को हटाना, गैर कांग्रेसवाद, कांग्रेस को हटाना, है ना। And the theoretical argument of Lohia was the Congress rule was under democratic, है ना, अनडेमोक्रेटिक, कि ये जो कांग्रेस का रूल है वह कैसे अलोकतांत्रिक तरीके से oppose to the interest of the ordinary poor people, कि जो गरीब लोग हैं उनके अगेंस्ट जो काम है वह कर रही है, उनके हितों को नहीं देख रही है। So therefore the coming together of the non Congress party was necessary for reclaiming democracy for the people. तो इन लोगों ने बस लोकतंत्र लाने का वादा कर दिया कि हम क्या करेंगे, हम लोकतंत्र को वापस लेकर आएंगे और इसलिए आप कांग्रेस को वोट मत दो। अब देखो ये सारी चीजें चल रही थी, तो 1967 का कॉन्टेक्स्ट देख लिया हमने, कितना खतरनाक कॉन्टेक्स्ट था, कितनी सारी प्रॉब्लम्स थी, है ना। और ऊपर से सरकार का, गवर्नमेंट का अप्रोच ये था कि ये तो भैया लॉ एंड ऑर्डर की समस्या है, ये तो पब्लिक, हम ये ये बेसिकली एक्सप्रेशन ऑफ, मतलब not as expression of people's problem, ये लोगों की समस्या नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर की समस्या है, इसलिए इसको सख्ती से कंट्रोल किया जाए। ये गवर्नमेंट की दैट टाइम अप्रोच थी और इसी अप्रोच का फायदा उठाकर जो बाकी पार्टियां थी और राम मनोहर लोहिया ने क्या कॉइन दिया था, गैर कांग्रेसवाद, है ना, नॉन कांग्रेसिज्म।
अब आया 1967, इलेक्टोरल वर्डिक्ट ऑफ 1967। तो ये पहली बार ऐसा था कि जब कांग्रेस को 1952 के बाद, 1952 जो फर्स्ट जनरल इलेक्शन था, उसके बाद पहली बार ऐसा हुआ कि कांग्रेस को कम सीटें मिली। ठीक है, Congress got majority in Lok Sabha with the lowest seat since 1952। Half of the cabinet minister were defeated. लगभग इनके मंत्रिमंडल के आधे जो सदस्य हैं, आधे जो मंत्री हैं, वो चुनाव हार जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा देखो जो ये रेड आपको दिख रहा है ना, ये कांग्रेस के हाथ से निकले हुए, जहां पे कांग्रेस को जो है मेजोरिटी नहीं मिली है ना। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ये जो रेड है जहाँ पर कांग्रेस नहीं है, मेजोरिटी नहीं हासिल कर पाई, और जहाँ पे ये येलो है यहाँ पर जो कांग्रेस गवर्नमेंट है वह बन गई थी। ठीक है, जो कांग्रेस गवर्नमेंट है वह बन गई थी। सो बेसिकली यहाँ पर ना एक बच्चों स्लोगन जो है वह चला करता था कि अगर आप दिल्ली पे जाने, दिल्ली से हावड़ा जाने वाली जो ट्रेन है इस पे बैठेंगे तो आपको कोई भी ऐसा एक स्टेट बीच में नहीं मिलेगा जो कांग्रेस रूल स्टेट हो। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो है वह कहा जाने लगा था। और बेसिकली देखो कि 1967 का बेसिकली जो इलेक्शन का रिजल्ट था उसको पॉलिटिकल अर्थक्वेक की जो संज्ञा है वह दी गई थी। इसको क्या कहा गया था? इसको पॉलिटिकल अर्थक्वेक कहा गया था because of many senior Congress leader were defeated and half of the cabinet minister were defeated and Congress got majority in Lok Sabha with the lowest seat since 1952। So Congress lost power in 9 state. ये जो 9 स्टेट आपको रेड दिख रहे हैं ना, इन 9 स्टेट में जो कांग्रेस है वह नहीं आ पाई थी। सो DMK a regional political party won clear majority in Madras legislative assembly and contemporary political observer describe this election verdict as a political earthquake. तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, इस राजनीतिक जो चुनाव है उसे क्या कहा गया, राजनीतिक भूकंप। ये जो इलेक्शन था ये फोर्थ जनरल इलेक्शन की बात हो रही है। फोर्थ जनरल इलेक्शन का जो रिजल्ट है उसे पॉलिटिकल अर्थक्वेक की संज्ञा जो है वह दी गई। अब क्या हुआ, अब जो साइकिल थी वह थोड़ी सी लंबी की गई। इसका मतलब क्या है कि अब एक ड्राइव नहीं करेगा बल्कि कई लोग बैठे हुए हैं एक ही साइकिल पर। इसका मतलब क्या है, कोलिशन करना, गठबंधन कर लेना है ना। तो अब देखो कांग्रेस ने क्या किया बच्चों कि उसे सीट जो है वह काफ़ी कम मिली और ऐसे में अब हम देखेंगे कि 1961 में, सॉरी 67 में एक नया जो फेनोमिनन है, फेनोमिनन ऑफ कोलिशन जो है वह सामने आया। अब तक तो वन पार्टी डोमिनेंस था ना, वो वन पार्टी डोमिनेंस खत्म हो गया। 1967 में अब कोलिशन गवर्नमेंट जो है उसका दौर शुरू हो गया। If no single party get clear majority in this election, form a government, two or more political party join together and form the government. This political phenomenon is called coalition government. तो यहाँ पर क्या था कि अब तक हमने देखा था कि आफ्टर मतलब 1952 के बाद से जो है कांग्रेस जो है इस डोमिनेंस में था, कांग्रेस को जो है वह क्लियर मेजोरिटी मिल जाती थी। अगर क्लियर मेजोरिटी मिल जाती थी तब ये गवर्नमेंट फॉर्म कर लेती थी आसानी से। लेकिन अब क्या हुआ, 1967, इसलिए तो इसे पॉलिटिकल अर्थक्वेक कहा गया। 1967 का जो चुनाव हुआ था, इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद जो है वह कोलिशन गवर्नमेंट जो है वह आई, बिकॉज ऑफ किसी भी एक पार्टी को नहीं मिला, तो जो भी ए बी और सी पार्टी थी ये सभी मिलकर जो है वह गवर्नमेंट फॉर्म करने लगी। इसलिए इसे क्या कहा गया इस फेनोमेनन को, इस आइडियोलॉजिकल एग्रीमेंट जो है वह बेसिकली एक हो गया ideological agreement between the partner of this coalition government. तो यहाँ पर जो गठबंधन की सरकारें हैं उनका अस्तित्व में आना तय हुआ। कई तरह के जो गठबंधन है वह बने, उनकी जानकारी दी गई है, आप पढ़ लीजिएगा। अब हम बात करेंगे डिफेक्शंस, ठीक है। एक और फीचर समझ में आया इस समय के बाद, 1967 के बाद, एक तो हमें फेनोमेनन दिखाई देता है कोलिशन गवर्नमेंट का, क्यों किसी की भी वन पार्टी को जो है वह जब मेजोरिटी नहीं मिल रही थी, क्लियर मेजोरिटी नहीं मिल रही थी, तो वन और टू जो पार्टीज है ना, है ना, मोर देन टू और मोर पार्टीज जो है वह एक दूसरे को ज्वाइन कर रही थी एंड गवर्नमेंट को फॉर्म कर रही थी। दूसरा जो देखा गया था वह देखा गया था डिफेक्शंस, दल बदल। दल बदल मतलब जो ये ए व्यक्ति, जो ये ए पार्टी है, इससे ये व्यक्ति चुना गया है ना, इसके चुनाव चिन्ह से, इसके बाकी स्लोगन से। अब ये जब आप, जब ये इलेक्ट हो गया, ठीक है, तो ये जो पहला व्यक्ति है ये इलेक्शन के बाद इस पार्टी को छोड़ के बी पार्टी को ज्वाइन कर लेता है because of political opportunity. B को छोड़ के फिर सी को ज्वाइन कर लेता है, फिर जब है उसको लगता है कि नहीं अब तो ए काम किए, फिर से ए में चला गया, तो ये क्या हो गया, दल बदल हो गया। So after the election of 1967 the politics of defection had become an important feature of Indian politics. And if a representative leave the party on whose symbol he has elected and joined another party is called defection. Defection क्या हुआ, अगर कोई जो पार्टी का रिप्रेजेंटेटिव है वह इलेक्ट हो जाता है उस पार्टी के सिंबल एंड बाकी चीजों के साथ, और फिर वो उसको छोड़ दे, यही क्या था, उस दल को छोड़ना दल बदल था। यूपीएससी ने यहाँ से प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा है कि कौन सा ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था जिसके चलते जो एंटी डिफेक्शन लॉ है वह लाया गया। ठीक है, क्लियर है। चलो अब हम बात करेंगे कांग्रेस में विभाजन की। कांग्रेस में विभाजन, कांग्रेस में विभाजन आखिर हो कैसे गया? स्प्लिट इन द कांग्रेस।
Split in the Congress, split in the Congress, ठीक है। देखो बच्चों, इसमें दो तीन बातें जो है वह हमें समझनी है। सबसे पहले तो ये देखो क्या रीजन था और क्यों हुआ, है ना, क्या रीजन था, क्यों हुआ और क्या क्या इसमें बाकी जो चीज़ें हैं वह इंपॉर्टेंट है, उसको भी हम एक बार देख लेते हैं। सो देखो, एक तो था, पहले कारण से शुरू करते हैं हम, इंदिरा गांधी, ठीक है, और दूसरी तरफ था सिंडिकेट, ठीक है। सिंडिकेट के नेता कौन हुआ करते थे? सिंडिकेट का मतलब था, सिंडिकेट इन सेंस कि जो ओल्ड एंड ऐसे नेता थे, a group of powerful leader. Syndicate क्या था? Group of, group of powerful leader. जो पुराने नेता कांग्रेस में हुआ करते थे, जो पावरफुल हुआ करते थे, जिन्होंने इंदिरा जी को पीएम बनाया था ताकि उनका जो अनएक्सपीरियंस है वह पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव वो उन पर डिपेंड रहे। लेकिन तो यहाँ पर ये दो पॉलिटिकल जो बेसिकली कांग्रेस है उसका स्प्लिट इन दो भागों में आगे जाके होगा। क्यों हुआ उसका एक रीज़न हम देखते हैं। एक तो देखो, इंदिरा जी बेसिकली जो भी नीतियां बना रही थी वह अपने अकॉर्डिंगली चीज़ें देख रही थी, वह कोई पूछ पूछ के काम नहीं कर रही थी कि सारी जो चीज़ें जो भी वो पॉलिसी बना रही है, जो भी वह काम कर रही है वह पूछ कर करे, ऐसा नहीं था। तो यहाँ पर देखो हम देखेंगे कि बेसिकली इंदिरा जी के सामने जो रियल चैलेंज था वह क्या था। तो इंदिरा जी के सामने रियल चैलेंज था, रियल जो चैलेंज है वह ऑपोजिशन से नहीं था, जो अपोजिशन पार्टी थी या जो विपक्ष था इससे नहीं था, बल्कि इनको रियल चैलेंज तो है वह सिंडिकेट से था। वह सिंडिकेट से था कि कैसे आखिर इस सिंडिकेट के प्रभाव से खुद को मुक्त किया जा सके, स्वतंत्र तरीके से जो काम है वह किया जा सके। So she needed to build her independence from syndicate. She needed, she needed to build her independence from syndicate, from syndicate, ठीक है। एक तो ये चैलेंज था इनके पास। दूसरा जो चैलेंज था कि 1967 का जो इलेक्शन हुआ था, 1967 के इलेक्शन में जो पॉलिटिकल अर्थक्वेक आया था और 1952 के इलेक्शन के बाद से अब तक सबसे कम जो एक लोएस्ट सीट है वह मिली थी कांग्रेस को, है ना। और उसके बाद भी जो नौ स्टेट है वह कांग्रेस के हाथ से निकल गए थे। तब क्या है, उस खोई हुई ज़मीन को फिर से पाना, तभी तो रेस्टोरेशन भी पढ़ना। एक तो हमने challenges पढ़ना है इस चैप्टर में, दूसरा रेस्टोरेशन कैसे हुआ है ना, कैसे पुनर्स्थापना करी। दूसरा चैलेंज ये था 1967 का जो इलेक्शन था, ठीक है, regaining the ground, regaining the ground, तो उस खोई हुई जो जमीन थी ना, कांग्रेस की जो मजबूती थी, उसको फिर से पाना, ये दो इनके बेसिकली लक्ष्य थे। अब इन्होंने बेसिकली बच्चों इसके लिए किया क्या, तो इंदिरा गांधी ने बहुत ही ज्यादा पावरफुल जो स्ट्रैटेजी है वह अपनाई, ठीक है। अब देखो, ठीक है, यहाँ पर हम इंदिरा जी के बारे में ही लिखते हैं। सो इंदिरा जी ने वेरी बोल्ड स्ट्रैटेजी और इन्होंने एक दस सूत्रीय कार्यक्रम जो है वह लॉन्च किया, ten point programme, ten point programme. और इस प्रोग्राम से याद रखना कि जो सिंडिकेट है ना वो कंसेंट इसका नहीं था, वो असहमत नहीं थे, अग्रीड नहीं थे, वो अग्रीड नहीं थे। अब यहाँ पर एक और बात हो गई, 1969 में जो है, 1969 में जो प्रेसिडेंट थे, है ना, 1969 में जो प्रेसिडेंट थे जाकिर हुसैन, इनकी डेथ हो जाती है। 1969 में जो प्रेसिडेंट थे, चलो इसको फिर से बता देती हूँ, है ना, नेक्स्ट पे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बाद ही जो स्प्लिट है वह होगा। 1969 में उस वक्त जो प्रेसिडेंट है जाकिर हुसैन, जाकिर हुसैन्स डेथ। अब देखो बच्चों, इनकी डेथ के बाद हम देखेंगे कि अब जो है वह कांग्रेस पार्टी जो है वह कोई एक अपना उम्मीदवार कैंडिडेट नहीं खड़ा कर रही है, तो आप प्रेसिडेंट के लिए जो कौन नेक्स्ट प्रेसिडेंट बनेगा इसके लिए क्या था, दो ऑप्शंस थे, दो कैंडिडेट थे। अब ये दो कैंडिडेट जो है वह कौन-कौन से थे, एक इंदिरा जी का एक इंदिरा गांधी का और दूसरा था जो सिंडिकेट के द्वारा जिसका नाम दिया गया था, ठीक है। इंदिरा गांधी ने नाम दिया बच्चों वीवी गिरी का, है ना। इंदिरा गांधी ने जिसका नाम लिया वह कौन थे? वीवी गिरी, वीवी गिरी, है ना। और वही सिंडिकेट जो है वह चाहती थी कि जो एन संजीव रेड्डी है, नीलम संजीव रेड्डी लोकसभा स्पीकर भी जो थे, ठीक है, एन संजीव रेड्डी, एन संजीव रेड्डी ये जो है वह प्रेसिडेंट बने, ठीक है। और यहाँ पर ये जो विचारधारा की लड़ाई थी, इसी में बेसिकली हम देखेंगे कि जो कांग्रेस है वह टूट गई। तो हम देखेंगे कि जो वीवी गिरी है ये जीत जाते हैं, ठीक है, ये जो है वह जीत जाते हैं, प्रेसिडेंट बनते हैं। और ऐसे में सिंडिकेट ने कहा कि जो ये एन संजीव रेड्डी थे बेसिकली ये कांग्रेस की तरफ से थे, उन्होंने इसे पार्टी की हार समझा। उन्होंने क्या किया, इसे पार्टी की हार समझा और इस विचारधारा की लड़ाई में कांग्रेस का विभाजन पूरी तरह से, मतलब स्पष्ट क्लियरली जो है वह दो तरीके से हो गया, दो धाराओं में हो गया, है ना, दो धाराओं में हो गया। एक तो इंदिरा गांधी की जो पार्टी थी, इंदिरा गांधी जिस कांग्रेस को चला रही थी वो नई कांग्रेस थी, न्यू कांग्रेस, और सिंडिकेट की जो कांग्रेस थी, मतलब जो पावरफुल ओल्ड जो कांग्रेस के नेता थे वो जो थे उनको सिंडिकेट कहा कंबाइंड रूप से हमने, और उस ग्रुप के द्वारा जो कांग्रेस चल रही थी उसको पुरानी कांग्रेस कहा, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर इंदिरा गांधी ने कहा कि ये जो है वह विचारधारा की लड़ाई है। इंदिरा गांधी ने कहा कि ये जो है वह क्या है, विचारधारा की लड़ाई है। अब इसमें एक दो पॉइंट्स जो है वह और लिख लो बच्चों। तो देखो सिंडिकेट के द्वारा अब जो कांग्रेस चलाई जा रही थी वो थी ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन ओ, कई जगह आपको ये लिखा दिख जाएगा, ठीक है। और अब इंदिरा जी के द्वारा जो कांग्रेस बची हुई थी उसको कहा गया रिक्विजनिस्ट। इसको क्या कहा गया, जिसे कि आर से रिप्रेजेंट किया जाएगा, जैसे उससे ओ से, इसे आर से, रिक्विजनिस्ट जो है इसको कहा गया, ठीक है। तो ये थी न्यू कांग्रेस, ये थी न्यू कांग्रेस एंड ऑर्गेनाइजेशन वाली ये थी ओल्ड कांग्रेस। इसमें ये भी कहा गया कि जो सिंडिकेट जिस कांग्रेस को चला रही है ये प्रो रिच है और कंजर्वेटिव है। इसका नेचर क्या है, कहा कि ये प्रो रिच है एंड कंजर्वेटिव है।
कंजर्वेटिव, ठीक है। और जो रियल कांग्रेस बेसिकली कहा कि इंदिरा गांधी की जो न्यू कांग्रेस है वह रियल कांग्रेस है, सोशलिस्ट एंड प्रो पुअर कहा। ये कांग्रेस जो है वह क्या है, सोशलिस्ट एंड प्रो पुअर विचारधारा। अब जैसे कि इंदिरा जी ने टेन पॉइंट टेन प्रोग्राम जो है वह लॉन्च किया था ना, टेन पॉइंट प्रोग्राम, दस सूत्रीय कार्यक्रम, और उससे जो है वह सिंडिकेट सहमत नहीं था, उससे सिंडिकेट सहमत नहीं था तो, तो यहाँ पर इंदिरा जी ने कहा कि ये बेसिकली ये जो लड़ाई है, ठीक है, वो वीवी गिरी या फिर डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी को लेकर नहीं हुई है, बल्कि ये जो लड़ाई है वह आइडियोलॉजिकली है, है ना। ये जो स्प्लिट है ये बेसिकली क्या है, आइडियोलॉजिकली है। समझे इस बात को। अब हम आगे चलते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक अबोलिशन ऑफ प्रीवी पर्स है, ये साथ साथ पढ़ लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आइडियोलॉजिकल डिवाइड जो है वह कहा गया। और अब हम बात करेंगे नाइनटी, ये सिक्सटी नाइन की बात है, अब हम बात करेंगे नाइनटीन सेवेंटी वन के इलेक्शन की, नाइनटीन सेवेंटी वन के इलेक्शन की, ठीक है। तो India versus, sorry Indira versus syndicate, आप इसको पढ़ लीजिएगा। प्रेसिडेंट इलेक्शन भी हो गया, वैसे हम चाहें तो इसको कोई नहीं लिखा रहने दीजिए, आप पढ़ लीजिएगा, है ना। वैसे मैं इसको डिलीट कर देती, बट आप इसको पढ़ लीजिएगा। चलो एक बार मैं बता देती हूँ, जो सारी चीज़ें आपने पढ़ी हैं वही सारी चीज़ें आपको पीडीएफ में दी जा रही है ताकि आपको क्लियर रहे चार पांच पॉइंट्स में। So Indira Gandhi had to deal with the syndicate, a group of powerful and influential leader within the Congress, है ना। So gradually Indira Gandhi attempt to assert her position within the government and the party and ignore syndicate leader. जब से इन्होंने इन जो ये सिंडिकेट के लीडर्स थे इन्हें इग्नोर करना शुरू किया, वैसे वैसे दूरियां बढ़ती गई। ये शुरुआती बात है। So basically Indira Gandhi faces two challenges, है ना, two challenges. First challenges from syndicate to build her independence, form of the syndicate and had to work re regaining the ground that the Congress had lost in 1967 elections. तो यहाँ पर इस ग्राउंड को रिगेन करना, फर्स्ट सिंडिकेट से इंडिपेंडेंट होना, दूसरा इस ग्राउंड को रिगेन करना। She adopted a very bold strategy and launched a serious initiative got the Congress Working Committee to adopt 10 point program, 10 सूत्रीय कार्यक्रम 1967, जिसमें कि देखो क्या क्या शामिल था। सोशल कंट्रोल ऑफ बैंक, है ना, नेशनलाइजेशन ऑफ जनरल इंश्योरेंस और urban property income, public distribution, PDS, food grain, land reform, ये सब शामिल थे। और प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की हमने बात करी कि द फैक्शनल राइवलरी जो है because between the syndicate and Indira Gandhi जो है वह सामने आ जाती है और स्पष्ट रूप से जो लड़ाई है 1969 में हुई है। सिंडिकेट ने नॉमिनेट किया था, जो कि स्पीकर भी थे लोकसभा के, N Sanjiva Reddy as the official candidate for presidential elections. तो इन्होंने कहा कि ये ऑफिशियल कांग्रेस के कैंडिडेट है और इनकी हार को अपनी हार समझा था और इसी के बाद जो स्प्लिट है वह हो गया था। एंड इंदिरा गांधी ने क्या किया था कि जो वाइस प्रेसिडेंट थे, then vice president V V Giri, इन्हें नॉमिनेशन किया एज अ इंडिपेंडेंट कैंडिडेट। तो ऑफिशियली कांग्रेस के हम कहें तो कौन थे, एन संजीव रेड्डी, और एज अ इंडिपेंडेंट जो है वह वीवी गिरी बेसिकली खड़े हुए। She also announce several big and popular policy measure like the nationalisation of 40 leading private bank and the abolition of privy purse. अब देखो बच्चों, प्रीवी पर्स का मतलब क्या हुआ, वही बात मैंने आपको बताया कि जब प्रिंसली स्टेट का इंटीग्रेशन जो है वह इंडियन यूनियन में किया गया था, उस वक्त क्या किया गया था, इन्हें कुछ रियायतें दी गई थी कि आप जो है वह इतनी संपत्ति को कर रख सकते हैं, इतने प्रॉपर्टी आप रख सकते हैं, और उसके बाद गवर्नमेंट जो है वह आपको स्पेशली ये जो पेंशन, ये जो भत्ते हैं वह सारी चीज़ें देगी। वो प्रीवी पर्स था, उसको अबोलिशन जो है वह कर दिया और लोग जो है वह बड़े खुश हुए थे इससे, ठीक है। So basically the defeat of official Congress candidate formal, uh, formalized the split in Congress in two separate parties, and one is O, an organization led by syndicate known as the Old Congress, and Congress R, requisitionists led by the Indira known as New Congress. अब नेक्स्ट 1971 पे आते हैं। तो एबोलिशन ऑफ प्रीवी पर्स क्या है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। बेसिकली इसमें एक दो लाइन्स ही इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि, कि जो रूरल फैमिलीज थी would be allowed to retain certain private property and given a grant in heredity of government allowance and measured on the basis of the extent, revenue and potential of the merging state. ठीक है, so this grant was called the privy purse. तो यहाँ पे जब बात सोशलिस्ट की हो रही है, बात इक्वालिटी की हो रही है, इनइक्वालिटी को ख़त्म करने की हो रही है, तब प्रीवी पर्स अगर समाप्त होगा तो ऐसे में जो जनता है वह खुश हो गई थी, ठीक है, जो जनता है वह खुश हो गई थी। चलो अब हम चलते हैं 1971 की तरफ, election and restoration of Congress. Election and restoration of Congress. अब देखो बच्चों हुआ क्या कि the split in the Congress जो है वह हो चुका था, और लोकसभा के लिए हम देखेंगे कि जो पांचवा आम चुनाव है फेब 1971 में अनाउंस कर दिया गया था। तो फेब 1971 इसमें जो फिफ्थ जनरल इलेक्शन है, फिफ्थ जनरल इलेक्शन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पार्टी कौन-कौन सी होगी लड़ने वाली, और इसके पहले क्या चल रहा था, इसके पहले जब कांग्रेस जो है वह दो पार्टियों में टूट गई थी और जो को-, अ, सरकार थी वह माइनॉरिटी में आ गई थी, अ, अ, जो सरकार है, ठीक है, तब, तब क्या हुआ, तब कुछ जो पार्टियां थी उनके द्वारा जो सपोर्ट दिया गया और उससे जो सरकार है वह चलती गई। तो यहाँ पर हम देखेंगे बच्चों कि किस तरीके से सीपीआई और डीएमके जो है इसके द्वारा कंटिन्यू रही गवर्नमेंट, ठीक है। अब फिफ्थ जनरल इलेक्शन हुआ और बेसिकली यहाँ पर दो तीन लोग जो है वह मैदान में थे, इंदिरा गांधी, ठीक है, organisation O that mean old Congress मतलब सिंडिकेट, ठीक है, ओल्ड कांग्रेस, और कुछ पार्टियों ने क्या किया था, अलायंस बना लिया था, गठबंधन बना लिया था, ग्रांड अलायंस, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वह सब प्रचार प्रसार कर रहे थे। ग्रैंड अलायंस के पास और बाकी सबके पास केवल एक ही नारा था, हम देखेंगे, ठीक है, और इनकी एक ही मंशा थी, इनके पास कोई पॉजिटिव या सब पॉलिटिकल ये नहीं था कि आप किसी पर्टिकुलर कोई प्रोग्राम को लेकर चलने वाले हैं। समटाइम्स क्या होता है ना कि कोई अगर आपको नेता या पार्टी पसंद भी ना हो फिर लेकिन उसके पास एक प्रोग्राम है, आप उस प्रोग्राम को पसंद कर रहे होते इसलिए हम उसको चुन लेते हैं। अगर कोई आपको ऐसा लगता है कि नहीं ये लोग ठीक ठाक लोग हैं पर उसके पास आगे चलाने के लिए ना तो कोई प्रोग्राम है ना ही कोई पॉजिटिव ऐसे हमें चीज़ें दिख रही है, तब हम उसको क्यों सेलेक्ट करेंगे, इलेक्ट करेंगे। So the split in the Congress reduced Indira Gandhi government to a minority, and however she managed to save government with the support of few their party including the CPI, Communist Party of India and DMK. Indira Gandhi government recommended the dissolution of the Lok Sabha in December 1970. अब ये देखो बच्चों कि यहाँ पर जब इन्हें ये लग रहा था है ना कि यहाँ पर जो कोलिशन जो है इन सब के सपोर्ट से गवर्नमेंट चल रही है, तो क्यों ना आप डिसोल्यूशन करके एक बार जान ही ले कि लोग आखिर किसे चुनना चाहते हैं, किसे इलेक्ट करना चाहते हैं। So Indira Gandhi government recommended the dissolution of Lok Sabha December 1970। 1967 में चुनाव हुए थे, 1967 तो 67, ठीक है, 68, 69 है ना, यहाँ पर 70 में इन्होंने डिसोल्यूशन की जो बात है वह कर ली, which was a bold move, बहुत बड़ा कदम था ये। So the fifth general election to Lok Sabha were held in Feb 1971। आगे चलते हैं, अब कॉन्टेक्स्ट देखो इस वक्त क्या था। कॉन्टेक्स्ट ये था कि electoral contest appear to be a loaded against Congress, है ना। कंटेक्स्ट ये था कि ज्यादातर हम देखेंगे कि लोगों को ऐसा लग रहा था कि लोग अगेंस्ट होंगे कांग्रेस आर, मतलब रिक्विजनिस्ट, मतलब जो इंदिरा गांधी की कांग्रेस पार्टी थी, है ना। So all the major non-communist, non-Congress opposition party form a electoral alliance known as the Grand Alliance, है ना। एक महागठबंधन जो है बेसिकली वह opposition parties के द्वारा मिलकर बनाया गया। The ruling party had an alliance with the CPI. The Grand Alliance did not have a coherent political program. कोई पॉलिटिकल प्रोग्राम ही नहीं था इन ग्रैंड अलायंस के पास, कोई did not have any political program and Indira Gandhi said that he opposition alliance had only a common program, Indira हटाओ। बस इनको क्या करना है, इंदिरा हटाओ, remove Indira. And she gave a famous slogan, गरीबी हटाओ। अब देखो इंदिरा जी ने क्या किया कि ये बताया कि ये तो नेगेटिव चीज़ों को चल रहे हैं, ये इनका केवल एक ही फोकस है इंदिरा हटाओ, बट हमारे पास और भी प्रोग्राम है, हम देश की भलाई को सोच रहे हैं। और इन्होंने बड़ी खूबसूरती से उसको रंग दिया, सोशलिस्ट रंग दिया और यहाँ पर कहा गरीबी हटाओ का नारा दिया। So she gave a famous slogan गरीबी हटाओ and focus on the growth of the public sector. So the slogan of Garibi Hatao and the program that follow it were a part of Indira Gandhi's political strategy of building a independent nationwide political support base. वो चाहती थी और वो जानती थी कि हमें अगर चा-, चाहिए कि पूरे राष्ट्र में जो है वह हमें एक सपोर्ट मिले, लोगों का हमें सपोर्ट मिले, एक बड़ा जनाधार मिले, तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। इसलिए उन्होंने क्या किया, गरीबी हटाओ एंड इस तरह के जो प्रोग्राम्स है वह लेकर आई, है ना। अब देखो जब ये इलेक्शंस हुए उसके बाद क्या हुआ, जब ये इलेक्शंस हुए तो इंदिरा गांधी जो है, ठीक है, इन इलेक्शंस के बाद हम देखेंगे कि जो इंदिरा गांधी है उनको इतना मतलब इतनी ज़्यादा सीट से इंदिरा गांधी वाली जो कांग्रेस है वह जीती और उन्होंने तब क्या कहा कि यही कांग्रेस जो है वह रियल कांग्रेस है, यही कांग्रेस जो है वह कैसी कांग्रेस है, रियल कांग्रेस है। हम देख रहे हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड, मतलब बाकी सब कहीं दूर दूर तक नहीं थे। जितनी सीट इनको मिली थी, जितने परसेंट ऑफ लगभग 50% के आसपास जो वोट है वह इन्हें मिला था। तो हम अगर आउटकम्स की बात करें, है ना, अगर हम आउटकम्स की बात करें कि आखिर कंटेस्ट हमने देख लिया कि मुकाबला किस किस के बीच में था और मुकाबले के बाद हम आउटकम की बात करते हैं कि जो आउटकम है वह आखिर क्या आया, तो रिजल्ट ये आया बच्चों कि जो इंदिरा गांधी थी ना, इनको लगभग 48% ऑफ जो वोट है वह मिले थे, 48% ऑफ वोट, ठीक है। So the result of Lok Sabha election of 1971 were as a dramatic as the decision to hold this election and the Congress are revisionist and CPI alliance won more seat on the vote than the Congress had ever, uh, that have ever won in first four general election. मतलब इसके पहले के चार इलेक्शंस में जितनी सीट नहीं मिली थी उससे भी ज्यादा सीट्स मिली and the combined won 375। Combined रूप से कितनी सीट्स मिली थी, 375 सीट, 375 सीट मिली थी in Lok Sabha and secured 48% vote. Indira Gandhi Congress R won 352 seat with the about 44% popular vote. और इसमें ये अलायंस को मिली थी ना, सीपीआई और कांग्रेस आर रिक्विजनिस्ट, है ना, तो इंदिरा गांधी की पार्टी और जो सीपीआई के साथ जो अलायंस था जिसके सपोर्ट से बाद में वह माइनॉरिटी में आने के बाद भी गवर्नमेंट बना के, अ, गवर्नमेंट बन जाती है, तो इस इनके जो बेसिकली हम कहें कि जो अलायंस था उसको मिली 365, लेकिन इस थ्री, अ, सेवेंटी फाइव, सॉरी, 375 है ना, 375 में से हम देखेंगे कि थ्री फिफ्टी टू सीट तो केवल इंदिरा गांधी को मिली थी, मतलब इंदिरा गांधी की जो कांग्रेस पार्टी आर हुआ करती थी, ठीक है। तो यहाँ पर और अगर हम बाकियों का परफॉर्मेंस देखें तो बहुत कम था, बहुत कम है ना, बहुत कम, किसी को 16 सीट मिली, किसी को केवल 40 सीट मिली, तो इस तरीके से बाकियों को सीट मिली। तो आगे हम देखेंगे नेक्स्ट कि अब देखो इसमें एक बात और समझनी है, तो यहाँ पे तो इंदिरा गांधी जीत गई, और जब इंदिरा गांधी जीती 1971 में एक और मेजर पॉलिटिकल एंड मिलिट्री जो क्राइसिस है वह आया ईस्ट पाकिस्तान में, ईस्ट पाकिस्तान जो आज का बांग्लादेश। तो अब मेजर पॉलिटिकल एंड मिलिट्री जो मिलिट्री क्राइसिस था broke out of East Pakistan, West Pakistan, East Pakistan, पहले ये दोनों पाकिस्तान हुआ करते थे, है ना, वेस्ट और ईस्ट, जो कि अब बांग्लादेश है। तो as you have read in the chapter 4, in 1971 elections were followed by the crisis in East Pakistan and the Indo Pak war, leading to the establishment of Bangladesh. And these event added to popularity of Indira Gandhi. इन्होंने इंदिरा गांधी की जो लोकप्रियता थी उसे और भी चरम पर पहुंचा दिया। Even the opposition leader, even the opposition leader admired her statesmanship and her parties. अभी तक तो ये जाना जाता था कि ये केवल गरीबों के नेता हैं, अब ये भी पता चला कि कैसे ये जो है वह एक स्ट्रॉन्ग लीडर है, है ना, ये भी समझ में आया। So she has, she was seen not only as the protector of the poor and the under privilege but also a strong nationalist leader, and the opposition to her either within the party और outside of it simply did not matter. So हमने देखा कि किस तरीके से with two successive election victories, one of the center and other of the state level, the dominance of the Congress was restored. कि जो कांग्रेस का दबदबा था, डोमिनेंस था, उसको फिर से स्थापित कर लिया गया था, ठीक है। लेकिन लास्ट पॉइंट हमें देखना है कि जो ये रेस्टोरेशन था उसका नेचर क्या था। जो ये रेस्टोरेशन हो गया था, जो ये कांग्रेस ने खुद की पुनर्स्थापना कर ली थी 1967 में, जो ज़मीन खोई थी वो फिर से मिल गई, उस ग्राउंड को फिर से गेन कर लिया, बट नेचर में क्या चेंज आ गया था? नेचर में ये चेंज था कि पहले जो पार्टी थी, है ना, पहले जो पार्टी थी, but does it mean the Congress system was restored? What Indira Gandhi had does was not a reveal the old Congress. क्या जो पुरानी कांग्रेस थी उसको रिवील किया था? नहीं, उसको रिवील नहीं किया था। In many way she had a reinvent the party, है ना। तो यहाँ पर याद रखना कि इन्होंने जो है वह रिवाइवल का काम नहीं किया था, रिवाइवल का काम नहीं किया था, बल्कि इन्होंने री इन्वेंटेड का काम किया था। और इसका जो डोमिनेंस अब कांग्रेस का स्थापित हुआ था, ये कांग्रेस कुछ अलग ही था, और इस कांग्रेस में इंदिरा गांधी की जो लोकप्रियता थी वह थी। और बेसिकली ये जो कांग्रेस अब बनी थी वह सेंटर्ड हो चुकी थी लीडर पर, जो कि इंदिरा गांधी थी। So the party occupy a similar position in term of popularity as in the past, but it was a different kind of a party.
पॉपुलैरिटी तो कांग्रेस की वही होगी जो पहले थी, लेकिन ये अलग प्रकार की पार्टी बनी। It rely entirely on the popularity of supreme leader. तो यहाँ पर ये जो रेस्टोरेशन हुआ था, तो यहाँ पर क्या था? Popularity, popularity of the supreme leader. और ये जो सुप्रीम लीडर है Indira ji, supreme leader Indira Gandhi, ठीक है। It had a somewhat weak organisational structure. अब देखो, पहले जो कांग्रेस का स्ट्रक्चर था, ऑर्गेनाइजेशन का जो स्ट्रक्चर था, वह इतना स्ट्रांग हुआ करता था कि उस कांग्रेस पार्टी के अंदर जो है वह सभी लोग काम कर रहे हैं, सभी विचारधाराओं के लोग हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो गया था कि जो ये नई पार्टी रेस्टोरेट हुई थी, याद इसका जो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर था वह पहले से डिफरेंट था। तो पहले वाला कांग्रेस बहुत मजबूत था अंदर से, बट ये जो कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन था ये कैसा हो गया था, ये जो है वह वीक हो चुका था, वीक स्ट्रक्चर, ठीक है। This Congress party now did not have many factions, thus it, uh, could not accommodate all kind of opinion and interest. पहले की कांग्रेस थी ना कि उसी में सोशलिस्ट है, उसी में सब है, इसमें ये नहीं था। So while it won elections, it's dependent more on some social group. तो पहले ये क्या था कि अब ये कुछ सोशल ग्रुप्स पर डिपेंड हो गई, जैसे कि गरीबी हटाओ की बात कर रहे हैं तो जो सोशल ग्रुप वैसा है, डिसएडवांटेज ग्रुप है, वो इसका वोटर वो हो गया। तो it dependent more on the some social group, जैसे कि पुअर है, वुमेन है, दलित है, आदिवासी है, द माइनॉरिटी है। And this was a new Congress that had emerge. Thus Indira Gandhi restored the Congress system, changing the nature of the Congress system itself. तो इंदिरा गांधी ने जिस कांग्रेस को फिर से स्थापित किया वो कांग्रेस पुराना वाला नहीं था, बल्कि एक नया कांग्रेस सिस्टम जो है वह बिल्ड किया। तो ये रेस्टोरेशन था, ठीक है, क्लियर है। कुछ क्वेश्चंस हैं, आप देख लीजिएगा। What does the term syndicate mean in the context of Congress Party of the 60s? What role did syndicate play in the Congress? What were the factor which led the popularity of India, uh, Indira Gandhi and go Indira Gandhi's government in early 1970s? Discuss the major issue which led to formal split in Congress Party 1969, है ना? क्लियर? चलो आओ एक बार जल्दी से बता देती हूँ हमने क्या-क्या पढ़ा। हमने आज की क्लास में देखा कि challenges ऑफ पॉलिटिकल सक्सेशन क्या है, फोर्थ जनरल इलेक्शन क्या किस तरीके से कांग्रेस में स्प्लिट हुआ, 1971 का election, after Nehru who and what, अगर फेलियर हुआ तो आर्मी रोल ना हो जाए, लेकिन ये जो सक्सेशन है वह डेमोक्रेटिक तरीके से हुआ। और यहाँ पर हम देखेंगे कि नेहरू के बाद जो शास्त्री हैं वह आ गए, ठीक है। नेहरू के बाद शास्त्री जय जवान जय किसान का नारा दिया, ताशकंद में इनकी डेथ हो जाती है। After Nehru Shastri and after Shastri Indira Gandhi. But अगर हम शास्त्री जी की बात करें, इनके सामने दो चैलेंजेस थे। एक तो पाकिस्तान से युद्ध हुआ था, चाइना से जो ये वॉर हुआ था उसकी लड़ाई हम मतलब ऑलरेडी हम उस दबाव को झेल रहे थे, और यहाँ पर मानसून और फूड प्रोडक्शन इस तरह की प्रॉब्लम आ गई थी। इन्होंने स्लोगन दिया जय जवान जय किसान, है ना। फिर हम देखेंगे कि इसके बाद जो है जब शास्त्री जी के बाद फिर से ये प्रश्न आया, जल्दी जल्दी जो दो पीएम है उनकी डेथ हो गई, पॉलिटिकल सक्सेशन इतनी जल्दी तरीके से, इतना जल्दी जल्दी डेमोक्रेटिक तरीके से कराना बड़ा ही मुश्किल काम था। और ऐसे में क्या हुआ कि अब इंदिरा गांधी, ऐसा नहीं था कि निर्विवाद नेता थी, है ना, नॉन कंट्रोवर्शियल नहीं थी, बल्कि दो लोगों में इंटेंस कंपटीशन था, मोरारजी देसाई एंड इंदिरा जी। इंदिरा जी को जिता दिया गया। ठीक है, क्लियर है। हमने देखा कि first women, first women PM of India, secret ballot के द्वारा इनको जिताया। 67 में हम देखेंगे कि 67 में जो जनरल इलेक्शन हुए उसकी पृष्ठभूमि क्या-क्या थी, तो उस वक्त भी फूड स्कार्सिटी, इकोनॉमिक क्राइसिस, ये सब चीज़ें बढ़ रही थी। लोगों ने प्रोटेस्ट किए तो गवर्नमेंट ने इसे देखा। कैसे देखा? गवर्नमेंट ने देखा इसे कि लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम है, और यहाँ से एक तरीका मिल गया नॉन कांग्रेसिज्म का। राम मनोहर लोहिया के द्वारा ये कहा गया कि जो गवर्नमेंट है अनडेमोक्रेटिक है, है ना, लोगों के खिलाफ है। लेकिन इसके बाद इंदिरा गांधी ने खुद को सोशलिस्ट रंग देना और प्रो पुअर के लिए काम करना बता दिया। 67 के इलेक्शन में नाइन, हम देखेंगे कि 67 का जो इलेक्शन था इसका जो रिजल्ट है उसको एक पॉलिटिकल अर्थक्वेक की संज्ञा दी जाती थी, क्योंकि अब जो इस वक्त इस इलेक्शन में जो कांग्रेस को वोट मिले, जो सीट मिली, वो पिछले सबसे कम थे, है ना, पिछले जो अब तक उसको मिलते आया था वो सबसे ज़्यादा कम था। आगे फिर कोलिशन हुआ, दल बदल हुआ, ठीक है। स्प्लिट इन द कांग्रेस में हमने इंदिरा गांधी की बात की, सिंडिकेट की बात की। इंदिरा जी के पास रियल चैलेंज ऑपोजिशन नहीं बल्कि सिंडिकेट थे था। सिंडिकेट का मतलब है ग्रुप ऑफ पावरफुल लीडर, जो कांग्रेस में पुराने नेता थे ना, जिन्होंने इंदिरा जी को बनाया था पीएम, उनकी बात हो रही है। तो शी नीडेड, इनके पास दो चैलेंजेस थे कि एक तो इन्हें इंडिपेंडेंस जो है वह सिंडिकेट से चाहिए थी, बिल्ड करना था, और दूसरा था कि जो 1967 के इलेक्शन में कांग्रेस की छवि खराब हो गई और जो सीट चली गई उसको दोबारा रीमर्ज करना। जाकिर हुसैन की डेथ होती है जो कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे 1969 में, और ऐसे में इंदिरा गांधी और सिंडिकेट के बीच का जो ये विभाजन था, जो स्प्लिट था, वह तय हो गया, क्योंकि दोनों के अलग-अलग कैंडिडेट थे। इंदिरा जी के कैंडिडेट वीवी गिरी थे जो कि दैट टाइम वाइस प्रेसिडेंट भी थे, इन्हें इंडिपेंडेंट एज अ इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट है वह खड़ा किया, ये जीत जाते हैं। और ऐसे में सिंडिकेट ने इसे नीलम संजीव रेड्डी जो कि ऑफिशियल कांग्रेस के कैंडिडेट थे, इनकी हार को अपनी हार समझा और ऐसे में दो पार्ट में बट गई, दो कांग्रेस हो गई। एक कांग्रेस जो कि न्यू कांग्रेस थी इंदिरा जी की, जिसे कि रिक्विजिनिस्ट जो है वह कहा जाता था, ये प्रो प्योर थी, सोशलिस्ट थी, और सिंडिकेट जो है वह ऑर्गेनाइजेशन या ओक पार्टी कहा गया, ये प्रो रिच एंड कंजर्वेटिव इसको कहा गया, ये ओल्ड कांग्रेस थी। ठीक है, क्लियर। प्रीवी पर्स की बात की। 71 में हमने देखा कि एक तरफ इंदिरा जी थी, एक तरफ ग्रैंड अलायंस था, एक तरफ ओल्ड कांग्रेस थी। अब यहाँ पर हमने देखा ग्रैंड अलायंस जो है ये कह रहा था इंदिरा हटाओ, इंदिरा जी कह रही थी गरीबी हटाओ। तो इन्होंने जो जिस पॉजिटिवनेस को जो है वह लोगों को दिखाया और ऐसे में लोगों को ट्रस्ट ऐसा हुआ कि 48% और 375 जो सीट है वह सीपीआई और इंदिरा गांधी को मिली, और इसमें भी केवल 350 जो सीट है वह रिक्विजनिस्ट जो इंदिरा गांधी की पार्टी थी उसको मिली, है ना। और ऐसे में इन्होंने दोबारा खोई हुई जो ज़मीन है वह पाली। और ऐसे में हम कहते हैं रेस्टोरेशन की क्या कांग्रेस कि फिर से रेस्टोरेशन हो गया, क्या ये वही कांग्रेस थी जो पहले थी? नहीं, कांग्रेस का डोमिनेशन भले फिर से हो गया लेकिन ये वो कांग्रेस नहीं थी। क्यों नहीं थी? क्योंकि अब इसका जो नेचर है वह चेंज हो चुका था। अब वीक ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर था, अब काइंड ऑफ ओपिनियन और इंटरेस्ट जो थे वह इसमें अकोमोडेट नहीं होते थे, है ना। अब सोशल ग्रुप्स पर जो है वह डिपेंडेंट हो गई थी, like Adivasi, Dalit, poor and minorities. तो ये था बच्चों आपका आज का क्लास, है ना। अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। कोशिश करते हैं कि इस वीक जो है अब आपको कॉन्टिन्यूसली जो है वह सारी क्लासेस polity की दे दी जाए इस, इस वाले बुक की, ताकि आपका, अ, जो ये जल्दी से कव-, कवर हो जाए politics in India since independence. तो साथ साथ रिवीजन करते रहिए। आज मैंने क्लास के स्टार्ट में आपको chapter नंबर 1 2 3 4 जो है वह शॉर्ट में बताए हैं। अगर आपने अब तक वो वीडियोस नहीं देखे तो उन वीडियोस को भी देखो और कवर करो, because of ये मेंस के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और प्रीलिम्स में भी यहाँ से कुछ कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.